जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे जिम्बाब्वे टी टेन का, जो भाई मैच नंबर दस खेला जाएगा हरारे हरिकेन्स यानी कि एच एच और यहाँ पे जोबर्ग बफेलोज यानी कि जे बी एल की टीम्स के बीच में। इसको डिटेल में कवर करेंगे, पूरे स्टेट्स देखेंगे, रिसेंटली फॉर्म आपको कौन से प्लेयर की किस प्रकार की देखने को मिलेगी, बैटिंग ऑर्डर दोनों टीम्स के प्लेयर्स का आपको क्या देखने को मिल सकता है। सबसे पहले आपको एक चीज़ मैं यहाँ पे क्लियर कर दूँ, देखो यार ये दस ओवर का मैच खेला जाएगा, ठीक है, और मतलब जो भी टी टेन मैच होता है ना वो आपके लिए हमेशा थोड़ा सा रिस्की मैच बनेगा, क्योंकि भाई किस मोमेंट पर आके मैच में आपको क्या चीज़ें देखने को मिल जाए आप लोग शायद उस चीज़ का आइडिया भी नहीं लगा पाओगे। तो जितना हो सके आप लोगों को स्पेशली टी टेन मैचेस में भाई ग्रैंड लीग के ऊपर ज़्यादा फोकस करना, या फिर अगर आप लोग स्मॉल लीग भी खेलो ना तो आप लोग कोशिश करना कि आप लोग हेड टू हेड ज़्यादा ज्वाइन करो, थ्री मेंबर या फिर फोर मेंबर वाली जो लीग्स है ना उनको आप लोग थोड़ा सा कम ज्वाइन करना, ठीक है। ये मेरा पर्सनली सजेशन आपको रहेगा, बाकी आप अपने अकॉर्डिंग आपको जो ठीक लगे भाई उस प्रकार चीज़ें ट्राई कर सकते हो। बाकी डिटेल में इस मैच को हम लोग कवर करने वाले हैं, क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट रहेगी, कौन से प्लेयर्स को टीम में पिक कर सकते हो, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बेस्ट ऑप्शन कौन से प्लेयर बनेंगे, तो हम लोग वो सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो कंप्लीट वीडियो देखना, कोई भी स्टेट्स या फिर कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको मिस नहीं करनी। वेन्यू की बात करें, हरारे स्पोर्ट्स क्लब हरारे के वेन्यू में यह मैच खेला जाएगा। दोनों टीम्स की अगर बात करें तो तीन तीन मुकाबले अब तक दोनों टीम अपना खेल चुकी है और सिर्फ एक एक मैच यहाँ पे विन कर पाई है। तो परफॉर्मेंस देखोगे दोनों टीम्स की उतनी कुछ बढ़िया हमें देखने को अब तक नहीं मिल पाई है। मैच की बात करें शाम को साढ़े छह बजे स्टार्ट हो जाएगा, तो वीडियो आप लोग टाइम से पहले जरूर कंप्लीट वॉच कर लेना। चैनल पर नहीं हो तो यार सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना, और ये Telegram Channel है भाई इसको जरूर से ज्वाइन कर लेना। इसका जो लिंक है वो आपको नीचे वीडियो के कमेंट सेक्शन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पे मिलेगा, वहां से ज्वाइन कर सकते हो। टॉस के बाद में कोई भी अपडेट्स होंगी या फिर इस मैच की जो भी फाइनल टीम रहेगी जिसके साथ में हम लोग ज्वाइन करेंगे वो टीम आपको टॉस के बाद इसी Telegram Channel पर मिलेगी। तो कमेंट सेक्शन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट जाइए दोस्तों और टेलीग्राम के साथ में ज्वाइन जरूर कर लीजिए। मैच की बात करते हैं भाई, हरारे स्पोर्ट्स क्लब के वेन्यू पर यह मैच खेला जाएगा। अब अगर मैं बात करूँ इसी जो जिम्बाब्वे टी टेन है इसके बारे में, तो अब तक इस वेन्यू पे आप लोग देखोगे तो नौ मुकाबले खेले जा चुके हैं, ठीक है। फर्स्ट बैटिंग ने पांच विन करे, सेकंड बैटिंग ने चार विन करे, ज्यादा कोई डिफरेंस है नहीं। एवरेज स्कोर लगभग एक सौ पांच के आसपास है। लेकिन अगर आप लोग स्कोरिंग पैटर्न में भी देखोगे सौ से कम अब तक देखोगे नौ मैच में से तीन मैच में स्कोर बना है, एक सौ सौ से एक सौ दस के बीच में एक बार बना है, एक सौ दस से एक सौ बीस के बीच में एक बार, और एक सौ बीस प्लस का जो स्कोर है वो चार बार बन चुका। तो मतलब हमें स्कोर भी यहाँ पे अच्छा खासा जरूर देखने को मिल पा रहा है, क्योंकि सबसे मैक्सिमम टाइम जो देखोगे वो एक सौ बीस प्लस का स्कोर इस वेन्यू पे बना है और तीन मैच में सौ से कम का स्कोर बना है। लेकिन अप्रोक्स अगर मैं मान के चलूंगा ना तो आप लोग ये समझ लो कि सौ के आसपास आपको यहाँ पे डेफिनेटली स्कोर देखने को मिल सकता है, मतलब नब्बे पिचानवे या फिर सौ के आसपास तो आपको स्कोर जरूर से देखने को मिल जाएगा। तो उसी हिसाब से आपको अपना टीम सिलेक्शन करना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे बात करते हैं रिसेंट मैचेस की, जो कि इस वेन्यू पे पिछले मुकाबले हुए इसी जिम्बाब्वे एफ्रो टी टेन के। उसके बात करें तो नाइन्थ अगर टी ट्वेंटी देखोगे डीकेयू की टीम ने एक सौ बाईस करे थे फर्स्ट बैटिंग में, बीबी की टीम केवल सत्तानवे कर पाई थी। और यही चीज मैंने आपको बोली कि पिचानवे और सौ के आसपास आपको मैक्सिमम टाइम यहाँ पे स्कोर बनता हुआ तो जरूर से दिख जाएगा। डीकेयू की टीम ने पच्चीस रन से मैच को विन किया था उसके बाद एट्थ जो टी ट्वेंटी था, सॉरी जो टी टेन मैच था उसमें जेबी की टीम ने छियानवे करे, सीटीए की टीम ने सत्तानवे रन बना के चेज किया और सात विकेट से मैच को विन करके गई थी, ठीक है। और सेवंथ अगर टी टेन की बात करें, टी टेन मैच की बात करें तो डी के की टीम ने एक सौ छब्बीस करे, हरारे हरिकेन्स की जो टीम थी उसने एक सौ सत्ताईस रन बना के भी चेज कर दिया और पांच विकेट से मैच को विन कर लिया था। तो आप लोग देख पाओगे उतना कम स्कोर नहीं बनेगा, तो ऑलमोस्ट आप लोग सौ के आसपास तो स्कोर डेफिनेटली मान के चलोगे। लेकिन यार जो हरारे हरिकेन्स की टीम है ना, ये काफी बढ़िया क्रिकेट दिखा रही है, ठीक है। तो ये टीम मेरे हिसाब से थोड़ा सा फेवरेट इस मैच में आपको जरूर से देखने को मिल जाएगी। उसके बाद हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो दोनों टीम्स के बीच में अब तक कोई भी मुकाबला नहीं खेला गया। यहाँ से बात करते हैं दोनों टीम्स के प्लेयर्स के बारे में। अब देखो सिर्फ रिसेंट परफॉर्मेंस के बारे में हम लोग बात करेंगे, इनके ओ डी आई के स्टैट्स नहीं है, इसको थोड़ा सा करेक्ट कर लेना। ये आपको इसी जिफ्रो जिम्बाब्वे एफ्रो टी टेन के स्टैट्स मिलेंगे, यानी कि जो रिसेंट फॉर्म इस सीजन में किस प्लेयर की कैसी देखने को मिली है वो देखेंगे। तो सबसे पहले हरारे हरिकेन्स की बात करते हैं। रॉबिन उथप्पा जो कि विकेट कीपिंग सेक्शन के प्लेयर है, केवल तीन मैच में से एक ही मैच में इकतीस रन की पारी आई है, बाकी दो मैच में फ्लॉपी है। और उसके बाद में चकावा जिनको लास्ट मैच खेलने का मौका मिला, चौवालीस रन की not out, बहुत ही बढ़िया पारी खेली और लास्ट मैच के परफॉर्मेंस के बेस पे इनको बहुत सारे बंदे टीम में ट्राई भी करेंगे। ओएन मॉर्गन अब तक उतना कुछ खास इंपैक्ट नहीं छोड़ पाई, टीम की कैप्टनसी भी आपको करते हुए दिखेंगे। किसी भी मैच में अब तक तीन मैच में से मतलब डबल डिजिट में जो है स्कोर नहीं कर पाई है, क्योंकि अभी देखो यार उतना ज़्यादा क्रिकेट खेलते हैं नहीं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं उस चीज़ का भी ज़्यादा इंपैक्ट देखने को मिलता है। उसके बाद में इरफान पठान रहेंगे, लास्ट मैच सैंतीस रन की पारी थी, सेकंड मैच में चार रन थे बट ओवर जरूर डाला, विकेट नहीं मिला। फर्स्ट मैच में पंद्रह रन करते। उसके बाद में डी फरेरा रहेंगे, सोलह रन, चौदह रन और दो रन, उतना कुछ खास मौका नहीं मिला। देखो जो मैं पर्सनली समझता हूँ ना, मेरे हिसाब से यहाँ पे फरेरा को शायद थोड़ा ऊपर बैटिंग जरूर करवानी चाहिए हरारे हरिकेन्स की टीम को, एटलीस्ट ये वन डाउन तो लेके आ ही सकते हैं, और वन डाउन अगर ना भी लेके आए ना तो सेकंड डाउन मेरे हिसाब से इसको जरूर बैटिंग करवानी चाहिए। तो क्योंकि करंटली देखोगे ये प्लेयर बहुत तगड़ा है भाई, ठीक है, तगड़ी हिटिंग करता है। आपने साउथ अफ्रीका टी टेन जो टी ट्वेंटी सीरीज जो लीग हुई थी उसके अंदर भी आपने देख लिया होगा भाई डोनावन फरेरा ने काफी बढ़िया बल्लेबाजी करी थी, तो तगड़ा हार्ड हिटर बल्लेबाज है। मेरे हिसाब से दस ओवर के मैच में इस बंदे का ना वन डाउन या सेकंड डाउन तो बैटिंग करने तो बिल्कुल बनता ही बनता है। उसके बाद में मोहम्मद नबी, लास्ट मैच उन्नीस रन दो विकेट, सेकंड मैच सत्रह रन दो विकेट, फर्स्ट मैच में गेंदबाजी नहीं करवाई बट बाईस रन की काफी बढ़िया पारी खेली। कैप्टनसी की चॉइस में आप लोग जरूर ले सकते हो। ल्यूक जोंगवे रहेंगे एक विकेट एक विकेट, यानी कि अब तक टोटल दो विकेट ये निकाल चुके हैं। मोस्ट प्रोबेबली पूरे पूरे चांसेस अपने दो ओवर आपको कंप्लीट गेंदबाजी करते हुए जरूर दिखेंगे। सीमा पोफू रहेंगे, अब तक केवल एक ही विकेट ले पाई है। बर्जर के नाम फर्स्ट मैच में दो विकेट थे लेकिन पिछले दोनों मैच से विकेटलेस है। मावातू ने पहले ही मैच में तीन विकेट लिए, उसके बाद में दो मैच इन्होंने गेंदबाजी भी नहीं करवाई है। वो चीज देख लेना। अब इनमें कौन कितने ओवर डाल के जाएगा कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि फर्स्ट मैच मोहम्मद नबी ने गेंदबाजी नहीं करवाई तो उसके चलते क्या हुआ था कि मावातू जैसे प्लेयर जो थे इन्होंने गेंदबाजी करवाई थी, लेकिन दो मैच से रेगुलरली आपको नब्बे गेंदबाजी करते हुए दिख रहे हैं, तो यहां से भाई मावातू के ओवर कट हो रहे हैं, ठीक है। समित पटेल पहले मैच में सॉरी यहाँ पे एक रन आएगा भाई साहब, ठीक है, विकेट इसको थोड़ा करेक्ट कर लेना क्योंकि समित पटेल ने अब तक विकेट्स नहीं निकाले हैं। उसके बाद में नीचे आओगे, यहाँ से आपको मिलेंगे मपोसा, जिनको एक ही मैच में गेंदबाजी करने का मौका मिला और सिर्फ एक ओवर इन्होंने गेंदबाजी करवाई थी, उसमें इनको विकेट नहीं मिला था। तो देखो गेंदबाजी थोड़ा सा आपके लिए ना रिस्की बन सकती है, क्योंकि कौन करेगा कौन नहीं करेगा कुछ कह नहीं सकते। अगर ऑप्शंस की बात करूँ ना गेंदबाजी के अंदर, तो सबसे पहले इरफान पठान है, Mohammad Nabi second option, Jongwe third option, Mapofu fourth, पांचवी ऑप्शन बर्जर की रहेगी, छठी ऑप्शन मावातो की, सातवीं ऑप्शन पटेल की और मपोसा की रहेगी आठवीं ऑप्शन, ठीक है। क्योंकि बारह प्लेयर है, एक प्लेयर हटा भी दो, ग्यारह में से आप लोग ये मान के चलो सात ऑप्शन आपको मिलेगी गेंदबाजी के अंदर। ओवर बाई दस डाले जाएंगे, सात गेंदबाजी ऑप्शन है, अगर सब एक एक ओवर भी करेंगे ना तो ओवर तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट कट जरूर होने वाले हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा कंफ्यूजन है, तो जितना उसके बैटिंग पे ज्यादा फोकस करो, क्योंकि गेंदबाजी पता नहीं भाई आप जिसको टीम में पिक करो शायद वो इस मैच में गेंदबाजी करे ही ना, ठीक है। तो रॉबिन उथप्पा मोस्ट इंपॉर्टेंट, यहाँ से मॉर्गन को ट्राई कर सकते हो, इरफान पठान, फरेरा मैं चाहूंगा थोड़ा ऊपर बैटिंग करें, मोहम्मद नबी जोंगवे, इनके पूरे पूरे चांसेस है गेंदबाजी के, यहाँ से देखो एन बर्जर के, ठीक है। तो ये मेरे हिसाब से तीन ऐसे प्लेयर मिलेंगे जो डेफिनेटली आपको गेंदबाजी करते हुए जरूर दिख सकते हैं। बाकी मपोफू का कुछ कह नहीं सकते, मावातू शायद इस मैच में गेंदबाजी करे तो अदर किसी के ओवर कट हो सकते हैं। समित पटेल इनके पास में ऑलरेडी इतनी बढ़िया ऑप्शन अवेलेबल है, बट ये क्यों इनके साथ में गेंदबाजी नहीं करवा रहे, अपनी चीज तो ये समझ से बाहर है भाई, ठीक है। तो ये पूरी आपको हरारे हरिकेन्स की टीम मिलेगी। रिसेंट फॉर्म आप लोग जिम्बाब्वे एफ्रो टी टेन की देख पाओगे, पिछले तीन मुकाबलों की सभी प्लेयर की आपके सामने है। आगे चलते यहाँ से एक बार बात करते हैं दोस्तों जेबीएल की टीम के बारे में। टॉम बेंटन, जिन्होंने देखो लास्ट मैच में केवल छह रन करे, लेकिन सेकंड मैच पचपन रन के not out पारी आई थी और फर्स्ट मैच में चौंतीस रन की बहुत बढ़िया पारी उन्होंने खेली। तो भाई काफी बढ़िया प्लेयर आपको मिलेंगे, ओपनिंग करेंगे, टी ट्वेंटी में भी अच्छे विकेट इनको आपको मिल जाएंगे। Will Smith देखो हार्ड हिटर बल्लेबाज है, ठीक है, और मेरे हिसाब से टी टेन जैसे मैचेस में ना will Smith की जो इंपॉर्टेंस रहेगी वो ज़्यादा हो भी सकती है, क्योंकि तगड़ी हिटिंग वाले बल्लेबाज है, लेकिन अब तक तीनों मैचेस में फ्लॉप ही रहे हैं भाई, डबल डिजिट में भी स्कोर नहीं कर पाए। उसके बाद में मिल्टन सुम्बा चौदह रन करे, यूसुफ पठान लास्ट मैच में पंद्रह पंद्रह रन करे, एक ही ओवर गेंदबाजी भी पूरी नहीं करवाई थी, I think इन्होंने चार ही गेंदें डाली थी और भाई विकेट इनको मिला नहीं, फर्स्ट मैच में भी केवल चार ही रन कर पाए। मुशफिकर रहीम एक मैच में फोर्टी सिक्स की बढ़िया पारी, लास्ट मैच सोलह रन की not out पारी और उन्नीस रन की पारी। मोहम्मद हफीज टीम के कैप्टन थोड़ा नीचे बल्लेबाजी कर रहे हैं, लेकिन गेंदबाजी देखोगे बहुत बढ़िया करी है। लास्ट मैच तेईस रन कोई विकेट नहीं, फर्स्ट सेकंड मैच में ग्यारह रन दो विकेट और फर्स्ट मैच में तो भाई साहब एक रन प्लस छह विकेट इन्होंने निकाले, तो काफी बढ़िया फॉर्म में दिखेंगे। नूर अहमद देखोगे दोनों मैच में लगातार विकेट्स निकाले और पूरे दो ओवर करेंगे, पूरे पूरे इनके चांसेस है, तो अपनी टीम में जरूर ट्राई करोगे, दो विकेट एक विकेट इनके पिछले दो मैच की परफॉर्मेंस है, ठीक है। जूनियर डाला विकेटलेस है तीनों मैचेस में, मुजारबानी तीनों मैच में विकेटलेस है, वेलिंगटन मसाकाजा एक मैच में तीन विकेट, लास्ट मैच में विकेटलेस थे, वी नयूची तीनों मैच में विकेटलेस है। तो गेंदबाजी देखोगे ना जेबीएल की, जो मेन गेंदबाज है वो तो भाई परफॉर्म कर ही नहीं पा रहे, क्योंकि जूनियर डाला, मुजारबानी ये इनके देखो मेन गेंदबाज है, ठीक है। वेलिंगटन मसाकाजा को भी सिर्फ एक ही मैच में तीन विकेट मिले। बाकी नूर अहमद, मोहम्मद हफीज ये देखो करंटली अगर फॉर्म के हिसाब से देखा जाएगा काफी बड़ी और काफी इंपॉर्टेंट पिक्स आपके लिए बनेगी, क्योंकि गेंदबाजी में भी लगातार विकेट्स निकाल रही है। उसके बाद में टॉम बेंटन, यहाँ से will Smith, Yusuf Pathan, ये मेरे हिसाब से इनके कुछ मेन मेन पिक्स रहेंगे जिनके ऊपर आप लोग ज्यादा फोकस करके चलोगे। तो ये पूरी जेबीएल की टीम देखेगी, रिसेंट फॉर्म आप लोग इनकी यहां से देख पाओगे इसे जिम्बाब्वे एफ्रो टी टेन के मैचेस में किस प्रकार की देखने को मिली है, ठीक है। तो ये सभी के स्टैट्स आपके सामने है और रिसेंट फॉर्म के बारे में ही हम बात करेंगे, क्योंकि अब आपके सामने करियर के टी टेन स्टैट्स को भाई बार बार रिपीट करके कोई बेनिफिट नहीं होने वाला।
क्योंकि मैं आपको ऑलरेडी स्टार्टिंग के मैचेस में वो सारी चीज़ें कवर कर ही चुका हूँ। तो जितना फोकस हो, हो चुके आप लोग यहाँ पे कोशिश करो कि भाई आप लोग रिसेंट फॉर्म के बेस पे चलो या फिर आप लोग अपनी नॉलेज के बेस पे चलो, क्योंकि वो आपके ज़्यादा काम आएगी, ठीक है। फर्स्ट इनिंग में कितने विकेट्स गिरे, सेकंड इनिंग में कितने विकेट गिरे, फास्ट बॉलर्स ने कितने विकेट लिए, स्पिनर्स ने कितने विकेट लिए, ये चीज़ आपके टी टेन में कोई बेनिफिट नहीं करने वाली। ये मैं आपको जेन्युइन बात बता रहा हूँ, क्योंकि दिखाने को मैं भी आपको ये चीज़ें दिखा सकता हूँ भाई, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन वो चीज़ आपका फ़ायदा कुछ भी नहीं करेगी, क्योंकि दस ओवर का मैच है यार, बल्लेबाज सिर्फ हिटिंग करेंगे, कौन किसको विकेट देगा आपको खुद नहीं समझ पाओगे उस चीज़ को। तो इस चीज़ के चक्कर में मत पड़ो, रिसेंट फॉर्म देखो, आपका काम बन जाएगा। अगर आपको प्लेयर के बारे में थोड़ी सी भी नॉलेज रहेगी तो आप लोग डेफिनेटली बहुत बढ़िया टीम बना सकते हो, ठीक है। बाकी जितनी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे सकता था वो मैंने आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करवा दी है। सभी के स्टैट्स देख लो, जो इंपॉर्टेंट पिक है वो मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूँ। तो ये पूरे स्टैट्स है। अभी चलते दोस्तों अपनी डेमो टीम कॉम्बिनेशन पे, इस मैच की क्या डेमो टीम मैंने क्रिएट करी एक बार वो हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ से आप लोग देख पाओगे फिलहाल जो मेरी टीम रहेगी इस मैच की वो आपके सामने है। विकेट कीपिंग सेक्शन के तीनों प्लेयर मैंने उठा लिए, टॉम बेंटन, रॉबिन उथप्पा और यहाँ पे मुशफिकर रहीम। Will Smith, Yusuf Pathan और मॉर्गन मेरे पास में रहेंगे। मोहम्मद नबी, मोहम्मद हफीज और ल्यूक जोंगवे ऑलराउंडर सेक्शन से, नूर अहमद और वेलिंगटन मसाकाजा मेरे पास में गेंदबाजी सेक्शन से रहेंगे। मुजारबानी आपके पास में अच्छी ऑप्शन है, लेकिन तीनों मैच में विकेटलेस है। नयूची को ट्राई कर सकते हो, वो भी आपके पास में ऑप्शन है, ठीक है। तो किसी को भी अगर आप लोग चेंज करके अपनी टीम ऐड करना चाहो कर सकते हो। यहाँ से मॉर्गन को ड्रॉप भी कर सकते हो, उतनी बढ़िया फॉर्म में है नहीं, एक एक्स्ट्रा गेंदबाज लेना चाहो तो भाई उसके साथ में भी जा सकते हो। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात आएगी, नब्बी को फिलहाल मेरी कैप्टनसी रहेगी, वाइस कैप्टनसी मोहम्मद हफीज को रहेगी। आप लोग देखो इनको रिवर्स भी कर सकते हो, यहाँ पे हफीज को कैप्टन कर सकते हो, नब्बी को वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अदर ऑप्शंस की अगर हम लोग बात करेंगे तो यहाँ से आपके पास में ऑप्शन रहेगी टॉम बेंटन की। टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज उठाओ जितना हो सके, क्योंकि अगर टॉप ऑर्डर चल गया ना तो नीचे वाले प्लेयर को उतना ज़्यादा गेंदे खेलने का मौका वैसे भी नहीं मिलेगा, ठीक है। तो टॉम बेंटन को ट्राई कर सकते हो, यहाँ से आप लोग रॉबिन उथप्पा को ट्राई कर सकते हो, will Smith को ट्राई करो या फिर ट्राई करो भाई नूर अहमद को। ये आपके लिए चार डिफरेंशियल पिक्स रहेंगी। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की सेफली खेला है तो नब्बी और हफीज आपके लिए बेस्ट ऑप्शन ऑलरेडी अवेलेबल है। तो ये मेरी ग्यारह प्लेयर की टीम है, लेकिन ये सिर्फ डेमो टीम है, हो सकता है इसके अंदर एक दो चेंजेस आपको देखने को मिल जाए फाइनली। तो कोई भी चेंज अगर इस टीम में होगा तो उसके बाद जो फाइनल टीम रहेगी वो आपको Telegram Channel पर टॉस के बाद अपडेट की जाएगी। ये Telegram Channel भाई, इसका लिंक आपको नीचे कमेंट सेक्शन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, सिंपली वहां से ज्वाइन कर लेना। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा। भाई वीडियो पसंद आया हो, अच्छी इन्फॉर्मेशन लगी हो तो यार वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन जरूर से कर लेना। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच के वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।